जय हिंद दोस्तों, स्वागत है डीएल क्लासेस में। दोस्तों ये टॉप जो है डेढ़ सौ क्वेश्चंस जो है हिस्ट्री का बहुत ही मोस्ट पॉइंटेड जो है हिस्ट्री का क्वेश्चंस है, जो कि हर एग्जाम में आपको पूछा जाएगा और ये बार बार रिपीटेड क्वेश्चन है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा ताकि पूरा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आप तक पहुंच सके, आप समझ सकते हैं। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चंस कह रहा है, पहला कह रहा है इतिहास का पिता कहा जाता है हेरोडोटस को। दूसरा है सिंधु सभ्यता प्रसिद्ध थी सुनियोजित शहर हेतु। नेक्स्ट, सिंधु सभ्यता के लोग का व्यवसाय कृषि है। सिंधु वासियों का मुख्य फसल जौ और गेहूं। सिंधु सभ्यता का शब्दिक पूर्वी और पश्चिमी पुरास्थल क्रमशः पूर्वी हुआ आलम, आलमगीरपुर मेरठ में है। ठीक है, और देखिए पश्चिमी हो जाएगा आपको सुतकागेंडोर जो कि बलूचिस्तान में है। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु सभ्यता की उत्तरी और दक्षिणी पुरास्थल है। उत्तरी और दक्षिणी पूछ रहा है तो उत्तर में हो जाएगा क्रमशः मादा जो कि अखनूर जम्मू कश्मीर, और दक्षिण में हो जाएगा आपको दायमाबाद जो कि अहमदानगर महाराष्ट्र में है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हड़प्पा सभ्यता के बारे में सबसे पहले जानकारी दी थी तो चार्ल्स मैसन ने सबसे पहले जो हड़प्पा सभ्यता के बारे में जानकारी दी थी अठारह सौ छब्बीस ईस्वी में। नेक्स्ट देखिए, मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे तो मोहनजोदड़ो हड़प्पा के जो प्रभारी थे वो सर जॉन मार्शल थे। नेक्स्ट देखिए, हड़प्पा की सभ्यता थी, हड़प्पा की सभ्यता जो है कांस्य युगीन थी। नेक्स्ट, नेक्स्ट कह रहा है सिंधु सभ्यता की लिपि थी तो सिंधु सभ्यता का लिपि जो था वो था भावचित्रात्मक। नेक्स्ट, मिस्र के राजा कहलाते थे तो मिस्र के राजा फराओ कहलाते थे। नेक्स्ट, खरोष्ठी लिपि लिखी जाती थी, खरोष्ठी लिपि दाएं से बाएं के तरफ लिखी जाती थी। नेक्स्ट, स्वास्तिक चिन्ह देन है, स्वास्तिक चिन्ह सिंधु सभ्यता का देन है। नेक्स्ट, आदि मानव ने सर्वप्रथम सीखा तो आदि मानव से सर्वप्रथम आग जलाना सीखा था। नेक्स्ट देखिए, आग का आविष्कार कब हुआ था तो आग का आविष्कार हुआ था पूरा पाषाण काल में। नेक्स्ट, सबसे पहले पालतू बनाया गया तो सबसे पहलू पहले पालतू जो बनाया गया था दोस्तों वो कुत्ता को। नेक्स्ट देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता थी तो सिंधु घाटी सभ्यता थी आध ऐतिहासिक। नेक्स्ट, हड़प्पा सभ्यता स्थित है रावी नदी के तट पर हड़प्पा स्थित है।
नेक्स्ट, सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह है। सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह लोथल है। नेक्स्ट, हड़प्पा के लोग अनभिज्ञ थे। हड़प्पा के लोग जो अनभिज्ञ थे वो लोहा से थे। नेक्स्ट, हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन पर प्रयुक्त रंग लाल होता था। लाल रंग के जो है मिट्टी बर्तन प्रयुक्त किया जाता था। नेक्स्ट देखिए, मृदभांड चावल के दाने मिले हैं, तो मृदभांड और चावल के दाने जो है लोथल से मिले हैं। नेक्स्ट देखिए, सिंधु सभ्यता का सर्वमान काल है 2500 से 1750 ईस्वी पूर्व तक। नेक्स्ट, मोहनजोदड़ो स्थित है, मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में स्थित है। नेक्स्ट देखिए, मोहनजोदड़ो की खोज की, तो मोहनजोदड़ो का खोज किया था राखल दास बनर्जी। नेक्स्ट देखिए, नर्तकी का कंस मूर्ति मिली है मोहनजोदड़ो से। नेक्स्ट, सैंधव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है मोहनजोदड़ो से प्राप्त अन्नागर। नेक्स्ट देखिए, मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में से प्रमुख स्मारक है, तो मोहनजोदड़ो का प्रमुख स्मारक हो जाएगा बृहत स्नानागार। नेक्स्ट देखिए, मेसोपोटामिया आधुनिक नाम इराक है। मेसोपोटामिया का का अर्थ होता था दो नदियों के बीच की भूमि मेसोपोटामिया कहा जाता था। नेक्स्ट देखिए, हड़प्पा की खुदाई हुई थी, तो हड़प्पा का खुदाई जो हुई थी उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में और क्या था दयाराम सहनी के नेतृत्व में किया गया था। नेक्स्ट देखिए, सिंधु घाटी के लोग ने पूजा की माती देवी की। नेक्स्ट देखिए, पुराणों की संख्या, ये पुराण की रचना तो गुप्त काल में हुआ था, संख्या है अट्ठारह। नेक्स्ट देखिए, सबसे प्राचीन पुराण है, सबसे प्राचीन पुराण मत्स्य पुराण है। नेक्स्ट देखिए, पुराणों की रचयिता है लोमहर्ष एवं अग्रश्रवा पुराणों के रचयिता है। नेक्स्ट देखिए, वेदों व वेदांगों की संख्या है, तो वेद की संख्या चार है, वेदांग की संख्या छः है। नेक्स्ट देखिए, उपनिषद की संख्या, तो उपनिषद की संख्या 108 है, जो कि प्रमाणिक तेरह। नेक्स्ट, पुराणों के अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान था, तो पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान अलबरूनी था। नेक्स्ट, उपनिषद विषय वस्तु है दर्शन का, उपनिषद विषय वस्तु दर्शन का हो जाएगा। ब्रह्मांड संबंधित है, ब्रह्मांड कर्मकांड से संबंधित है दोस्तों। नेक्स्ट, नेक्स्ट कर रहा है सबसे प्राचीन वेद है ऋग्वेद, सूक्त दस सौ अट्ठाईस। ऋग्वेद में सूक्तों की संख्या दस सौ अट्ठाईस है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए गद और पद वाला वेद है, यजुर्वेद में गद और पद दोनों है। नेक्स्ट देखिए शतपथ ब्राह्मण संबंधित है, शतपथ ब्राह्मण यजुर्वेद से संबंधित है। नेक्स्ट तंत्र मंत्र संग्रहित वेद है, तो तंत्र मंत्र जो है अथर्ववेद में है। देखिए अथर्ववेद याद रखिएगा, तंत्र मंत्र से संबंधित वेद है। नेक्स्ट देखिए भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है, तो भारतीय संगीत का जनक सामवेद को कहा जाता है। गायत्री मंत्र लिया गया है ऋग्वेद से, गायत्री मंत्र लिया गया है दोस्तों। नेक्स्ट देख गायत्री मंत्र का रचनाकार है, तो विश्वामित्र जो है गायत्री मंत्र का रचना किया था। नेक्स्ट देखिए गायत्री मंत्र समर्पित है सावित्री सूर्य देवता को। नेक्स्ट देख गोत्र शब्द मिलता है, तो अथर्ववेद में गोत्र शब्द की प्रयुक्त किया गया है। नेक्स्ट देखिए भगवत धर्म के प्रवर्तक थे, तो भगवत धर्म के कृष्ण प्रवर्तक थे। नेक्स्ट देखिए भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किया था, तो अलवर संतों के द्वारा भक्ति आंदोलन का प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट देखिए आर्यों के जानकारी का स्रोत है, आर्यों का जानकारी का स्रोत ऋग्वेद है। ऋग्वेद में शाब्दिक वाद वर्णित है, तो सिंधु नदी का सबसे ज़्यादा बार वर्णन किया गया है ऋग्वेद में। नेक्स्ट देखिए ऋग्वेद में वर्णित सबसे पवित्र नदी है, तो सबसे पवित्र नदी सरस्वती को माना है ऋग्वेद। नेक्स्ट ऋग्वेद में वर्णित प्रमुख देवता इंद्र पुरंदर, जिसे पुरंदर कहा जाता है, ऋग्वेद में प्रमुख देवता इंद्र को माना गया है ये। नेक्स्ट देखिए ऋग्वेद में सबसे बाद निर्मित मंडल है, दसवां मंडल को सबसे बाद में रचित किया गया है ऋग्वेद में। नेक्स्ट देखिए दोस्तों ऋग्वेद में पूर्णतः सोम को समर्पित मंडल है, तो ऋग्वेद में सोम को समर्पित मंडल नौवां मंडल है। नेक्स्ट देखिए सत्यमेव जयते लिया गया है, तो सत्यमेव जयते जो लिया गया है दोस्तों मुंडक उपनिषद से लिया गया है, याद रखिएगा मुंडक उपनिषद से सत्यमेव जयते लिया गया है। नेक्स्ट देखिए प्राचीन हिंदू विधि का लेखक है, प्राचीन हिंदू विधि का लेखक मनु है। नेक्स्ट स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन है, स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीन मनुस्मृति है। नेक्स्ट देखिए पुस्तक मिताक्षरा के लेखक है, मिताक्षरा के लेखक दोस्तों विज्ञानेश्वर हैं, याद रखिएगा विज्ञानेश्वर के द्वारा मिताक्षरा लिखा गया है। नेक्स्ट देखिए महाभारत का अन्य नाम है तो जय संहिता महाभारत का अन्य नाम है। नेक्स्ट, महाभारत रचना जो कि वेद व्यास के द्वारा किया गया फारसी अनुवाद का नाम शीर्षक है तो रजनामा महाभारत का फारसी अनुवाद नाम रखा गया। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, आर्यों का भारत में आगमन कब है? तो आर्यों का भारत में आगमन पंद्रह सौ ईसा पूर्व से पहले किया गया था, वो आगमन हुआ था उनका। नेक्स्ट देखिए, आर्य पहले, पहले बसे पंजाब और अफगानिस्तान के क्षेत्र में सबसे पहले आर्य का जो है निवास स्थल रहा था। नेक्स्ट देखिए, ऋग्वेद आर्यों की भाषा थी, संस्कृत जो ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा थी दोस्तों। नेक्स्ट देखिए, आर्य लोग भारत आए थे, तो आज लोग भारत जो आए थे मध्य एशिया से। शून्यवाद का प्रतिपादक है तो नागार्जुन ने शून्य का प्रतिपादन किया था। बुद्ध जन्मे थे तो लुम्बिनी नेपाल में, जो कि पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में। बुद्ध की मृत्यु हुई थी कुशीनगर में चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। याद रखिएगा, जन्म हुआ था तिरसठ में और मृत्यु हुआ था तिरासी में। जन्म हुआ था लुम्बिनी में, मृत्यु हुआ था कुशीनगर में महात्मा बुद्ध का। बुद्ध की मृत्यु की घटना को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, बुद्ध का प्रथम गुरु था अलार कलाम, जो पहला गुरु था बुद्ध का, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट QUESTION सब है, आराम से देखिएगा, स्थिर से रिपीट करिएगा, याद हो जाएगा आपको। रिपीट व्यू में आपको ज़्यादा माइंड में चल जाएगा। देखिए नेक्स्ट है, बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना को कहा जाता है, तो बुद्ध द्वारा गृह त्याग की घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। नेक्स्ट, बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है, तो बुद्ध का प्रथम प्रवचन धम्मचक्र प्रवर्तन कहलाता है। नेक्स्ट देखिए, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था, तो बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था, याद रखिएगा, सारनाथ में प्रथम उपदेश दिया था। बुद्ध ने उपदेश दिया था तो पाली भाषा में बुद्ध ने उपदेश दिया था। नेक्स्ट, बुद्ध ने शाब्दिक उपदेश दिए, तो श्रावस्ती में शाब्दिक ज़्यादा उपदेश दिया गया बुद्ध के द्वारा। नेक्स्ट देखिए, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न है, बुद्ध, धम्म और संघ, तीन रत्न जो है बौद्ध धर्म के हैं, याद रखिएगा, बुद्ध, धम्म, संघ, पूछा जाता है QUESTION। नेक्स्ट देखिए, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली प्रथम महिला गौतमी थी, गौतमी सबसे प्रथम बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था। नेक्स्ट देखिए, प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था, अजातशत्रु के काल में राजगृह में, याद रखिएगा चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व अजातशत्रु और कहाँ, राजगृह में। चतुर्थ बौद्ध संगीत हुआ था तो कुंडल ग्राम में, कश्मीर में और कनिष्क के समय में, याद रखिएगा चतुर्थ है ये, फोर्थ।
कुंडलग्राम कश्मीर में और कनिष्क के समय में। नेक्स्ट देखिए, बौद्ध संगीति का आयोजन स्थल क्रम में है तो चार बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था दोस्तों, राजगृह में, वैशाली में, पाटलिपुत्र में, कश्मीर में। ठीक है, पहले राजगृह में पहला, दूसरा वैशाली में, तीसरा पाटलिपुत्र, चौथा कश्मीर में। नेक्स्ट देखिए, बुद्ध के पूर्व जन्म पर आधारित कथा है, पूर्व जन्म का आधारित कथा को जातक कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, अजंता की गुफाओं किस ग्रंथ का चित्रण है? तो जातक का बौद्धों का पवित्र ग्रंथ माना जाता है, अजंता का गुफा में जो है जातक का चित्रण है। नेक्स्ट देखिए, बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ है पीटक, जो बहुत बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ है। नेक्स्ट देखिए, बौद्ध धर्म का पूजा स्थल को कहा जाता है तो चैत्य मंडप जो है बौद्ध धर्म के पूजा स्थल को कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, बुद्ध चरित्र के लेखक है तो अश्वघोष द्वारा बुद्ध चरित्र का लेखक किया, लेखन किया गया था। नेक्स्ट देखिए, आजीवक पंथ का प्रवर्तक है मखली गोसाल आजीवक पंथ का प्रवर्तक माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, हिजरी संवत की शुरुआत हुई थी 622 ईस्वी में हिजरी संवत का शुरुआत किया गया था। नेक्स्ट देखिए, सिखवाद के प्रवर्तक हैं, सिखवाद का प्रवर्तन जो हुआ था 1500 ईसा पूर्व में सोलहवीं सदी में, याद रखिएगा। पूछेगा जो सिखवाद का प्रवर्तन हुआ था कब, तो 1500 ईसा पूर्व में। नेक्स्ट देखिए, सूफी धर्म आंदोलन का विकास कब हुआ था, तो नौवीं सदी में सूफी धर्म आंदोलन का विकास हुआ था। नेक्स्ट देखिए, इस्लाम के प्रवर्तक हजरत मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था तो 570 ईस्वी में मक्का में हजरत मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था, जो कि इस्लाम धर्म का प्रवर्तक माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, जैन धर्म का प्रथम तीर्थकर थे, तो जैन धर्म का प्रथम तीर्थकर थे ऋषभदेव, ऋषभदेव प्रथम तीर्थकर जैन धर्म के हुए। नेक्स्ट देखिए, जैन धर्म का अंतिम चौबीसवां तीर्थकर महावीर को माना जाता है, महावीर स्वामी चौबीसवां तीर्थकर थे। नेक्स्ट देखिए, जैन धर्म की जीवनी का उल्लेख किसमें है, तो जैन धर्म का जीवनी का उल्लेख कल्प सूत्र में है, याद रखिएगा कल्प सूत्र जैन धर्म का जीवनी का उल्लेख है तीर्थकर का। नेक्स्ट देखिए, महावीर जन्मे थे, तो महावीर जो जन्मे थे वैशाली में 540 ईस्वी पूर्व में, और महावीर की मृत्यु हुआ था पावापुरी में कब, चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। याद रखिएगा दोस्तों, महावीर का जन्म वैशाली में 540 में और मृत्यु पावापुरी में चार सौ अड़सठ ईस्वी में। महावीर किस राजघराने में पैदा हुआ था, तो महावीर जो है क्षत्रिय राजघराने में पैदा हुआ था। नेक्स्ट देखिए, महावीर प्रथम अनुयायी थे, तो जमाली जो कि दामाद था उसका, जो प्रथम महावीर का अनुयायी था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, महावीर और बौद्ध दोनों ने उपदेश दिया था। महावीर और बौद्ध धर्म दोनों ने उपदेश दिया था मगध नरेश बिंबिसार के शासनकाल में। ठीक है, बिंबिसार के शासनकाल में महावीर और बुद्ध दोनों उपदेश दिया था। नेक्स्ट देखिए, जैन धर्म के त्रिरत्न हैं सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण। ये तीनों दर्शन किसका है? जैन धर्म का। बुद्ध धर्म का तो याद होगा, हम्म, बुद्ध धर्म अभिधम्म। देखिए जैन धर्म का त्रिरत्न में हो जाएगा आपको सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। नेक्स्ट देखिए, जैन धर्म के दो संप्रदाय है, श्वेतांबर और दिगंबर, दोनों जैन धर्म से रिलेटेड है। याद पूछ देता है दोस्तों, श्वेतांबर दिगंबर किस धर्म से रिलेटेड है, तो याद रखिएगा वो जैन धर्म से है, संप्रदाय है जैन धर्म का। जैन धर्म का चरम लक्ष्य है मोक्ष की प्राप्ति, जैन धर्म का चरम लक्ष्य है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, जैन धर्म 322 ईसा पूर्व में हुई थी, सॉरी जैन प्रथम जैन सभा 322 ईसा पूर्व में हुई थी। कहाँ? तो ये पाटलिपुत्र चंद्रगुप्त मौर्य के समय में 322 ईस्वी पूर्व में जैन महासभा का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, पहला तो पाटलिपुत्र में और दूसरा देख लेते हैं। दूसरी जैन सभा 522 ईस्वी पूर्व में हुआ था। कहाँ? बल्लभी में हुआ था। वो देवर्धि क्षमा श्रवण की अध्यक्षता में हुआ था, बल्लभी में 512 ईस्वी पूर्व में दूसरा जैन सभा। नेक्स्ट देखिए, जैन साहित्य का कहा जाता है, तो जैन साहित्य को आगम कहा जाता है, याद रखिएगा, जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, ईसा मसीह का जन्म हुआ था तो चौथी ईसा पूर्व बेथलेहम में जो है ईसा मसीह का जन्म हुआ था। नेक्स्ट देखिए, ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया, तो ईसा मसीह को सूली पर 33 ईसा पूर्व में चढ़ाया गया, 33 ईस्वी में चढ़ाया गया दोस्तों। शुक्रवार को रोमन गवर्नर पोंटियस के द्वारा ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाया गया था। नेक्स्ट देखिए, मगध की राजधानी थी, मगध की राजधानी गिरिव्रज, राजगिरी भी कहा जाता है, याद रखिएगा, मगध की राजधानी गिरिव्रज थी। नेक्स्ट देखिए, 16 महाजनों की सूची उपलब्ध है, तो 16 महाजनों की सूची जो उपलब्ध है वो अंगुत्तर निकाय में उपलब्ध है। नेक्स्ट देखिए, शिशुनाग वंश का संस्थापक था, तो शिशुनाग, शिशुनाग वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट देखिए, पाटलिपुत्र की स्थापना की थी, तो पाटलिपुत्र की स्थापना उदयन द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखिए, पाटलिपुत्र बसा है, तो पाटलिपुत्र गंगा और सोन के संगम पे बसा हुआ है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, हर्यक वंश का संस्थापक था, तो हर्यक वंश का संस्थापक बिंबिसार था। नेक्स्ट देखिए, अमित्रघात के रूप में प्रसिद्ध था। तो अमित्रघात के रूप में बिंबिसार जो है प्रसिद्ध था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, जनपद अवंती की राजधानी थी। तो अवंती की राजधानी उज्जैन थी, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, नंदवंश का अंतिम शासक था। नंदवंश का अंतिम शासक जो है धनानंद था। नेक्स्ट दोस्तों, भारत का सर्वप्रथम आक्रमण किया था। भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण ईरानों के द्वारा, ईरानी के द्वारा किया गया था, ईरान ने किया था। नेक्स्ट देखिए, भारत पर आक्रमण 326 ईसा पूर्व करने वाला पहले विदेशी शासक थे। 326 ईस्वी पूर्व में 326 ईस्वी में सिकंदर ने भारत पर सबसे पहले विदेशी शासक के रूप में आक्रमण किया था। नेक्स्ट देखिए, सिकंदर और पोरस पंजाब के बीच युद्ध कहलाता है। तो सिकंदर और पोरस के बीच जो है पंजाब के बीच युद्ध कहलाता है वो हाइडेस्पीज का या वितस्ता का युद्ध कहलाता है, याद रखिएगा वितस्ता। नेक्स्ट देखिए, सिकंदर की मृत्यु कब हुई थी? तो सिकंदर की मृत्यु हुआ था 323 ईस्वी पूर्व में बेबीलोन में। नेक्स्ट देखिए, मौर्य वंश का संस्थापक था। तो मौर्य वंश का संस्थापक था दोस्तों वो चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट देखिए, मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। तो मौर्य वंश की जानकारी विष्णु पुराण में मिलती है। नेक्स्ट देखिए, सुदर्शन झील का निर्माण हुआ था। तो सुदर्शन झील का निर्माण हुआ था चंद्रगुप्त मौर्य के समय में, या निर्माण किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने ही निर्माण किया था दोस्तों सुदर्शन झील का। नेक्स्ट देखिए, चंद्रगुप्त अनुयायी था। तो चंद्रगुप्त जैन धर्म का अनुयायी था। नेक्स्ट देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु और महामंत्री था। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु महामंत्री चणक था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, भारत का मैकियावेली कहा जाता है। तो भारत का मैकियावेली चाणक्य को कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, चाणक्य विष्णुगुप्त या कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। रचित अर्थशास्त्र पुस्तक है प्रशासन के ऊपर। देखिए, चाणक्य द्वारा अर्थशास्त्र की रचना किया गया तो किसके ऊपर? तो प्रशासन के ऊपर। नेक्स्ट देखिए, चंद्रगुप्त ने जैन धर्म की शिक्षा ली। चंद्रगुप्त ने जैन धर्म की शिक्षा भद्रबाहु से लिया गया था। नेक्स्ट देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आने वाला प्रसिद्ध यूनानी था। तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आने वाला प्रसिद्ध यूनानी जो है मेगास्थनीज था, जो कि उसका पुस्तक इंडिका है। मेगास्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की और चंद्रगुप्त मौर्य के शासन दरबार के बारे में जानकारी वहीं से मिलती है।
नेक्स्ट देखिए दोस्तों, लास्ट QUESTION है, चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हुई थी, तो चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में हुआ था। और ये कहाँ हुआ था आपको? ये हुआ था कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में और उपवास के द्वारा। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। दोस्तों ये डेढ़ सौ मोस्ट इम्पोर्टेंट QUESTION है और इसका वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू करके आएगा, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा। अगर आपका पी आपको ये पीडीएफ चाहिए तो दोस्तों कमेंट करिएगा, मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।